अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं ArzooKazmi और आप हमेशा की तरह से देख रहे हैं पॉइंट ऑफ व्यू। हमारे साथ हैं जी DrAbhishekMishra जी। बहुत शुक्रिया सर कि आज आप आए, thank you so much.
Thank you Arzoo ji, आपके सभी दर्शकों को मैं नमस्ते, राम राम, सलाम, आदाब, सत श्री अकाल। Thank you कि आपने बुलाया मुझे। और कैसी हैं आप? आज तो आपका हेयर स्टाइल बड़ा यूनिक लग रहा है मुझे।
बिल्कुल ठीक ठाक। <laughs> थैंक यू, हमेशा जैसा ही है।
और आपके
Thank you, thank you so much. और हमें अभी तक इंतजार है कि वो आप काला कुर्ता पहन के कब आ रहे हैं, वो आप अभी तक नहीं आए। लेकिन आई होप।
आपका काला कुर्ता जो आपने मुझे भेजा है वो मेरे पास, मैंने कल धोया है उसको, तो बिल्कुल मैं आयरन करा अगला प्रोग्राम आपके साथ ही करूंगा उसमें।
अच्छा, हाँ। डेफिनेटली किसी दिन वो बिल्कुल, अ, हाँ, वो कुर्ता पहनिएगा तो उसमें शो करेंगे बिल्कुल।
आज ही धोया मैंने उसको। डन डन।
लेकिन आज, आज हमने बात
मंडे को है ना, अपना प्रोग्राम तो साथ में करेंगे।
बिल्कुल ठीक। आज, आज हमने बात करनी है Modi जी की। उन्होंने कुछ, अ, एयरपोर्ट्स जो है, अ, उनकी इनॉग्रेशन की है और तकरीबन 15 या 16, कहीं 15 नंबर आ रहा है और कहीं 16 बताया जा रहा है। बहरहाल ये, ये खबर क्या है थोड़ा आप हमें बताएंगे?
क्या आप फिर से क्वेश्चन पूछिएगा? अच्छा, एयरपोर्ट्स के जो है,
Modi जी ने आप एयरपोर्ट्स की जो की है, जी जी बिल्कुल, तो उसमें कहीं 15 आ रहे हैं, कहीं 16 नंबर आ रहा है, लेकिन खैर 15 हो या 16 हो, लेकिन ये है कि एयरपोर्ट्स जो हैं इनका इनॉग्रेशन किया गया है, तो क्या कहेंगे आपके जो प्रोजेक्ट शुरू किए गए हैं?
देखिए जो मेरे पास लिस्ट है उसमें भी पंद्रह ही हैं। पुणे है, कोल्हापुर है, ग्वालियर है, जबलपुर है, दिल्ली है, लखनऊ है, अलीगढ़ है, आजमगढ़ है, चित्रकूट है, मुरादाबाद, श्रावस्ती, आदमपुर और उसके अलावा कडप्पा, हुबली एंड बेलगावी। तो ये पंद्रह ही हैं। तो और इनकी टोटल लागत जो है वो 42,000 करोड़ रुपीस है। सो आई मीन देखिए डेवलपमेंट का प्रोग्राम जो Modi जी जिस प्लान पे इलेक्शन जीत करके आए थे, इकोनॉमिक अपहीवल या इकोनॉमिक टर्नओवर India का जो होना था, वो अपने प्रॉमिस को डिलीवर कर रहे हैं। और मेरे ख्याल से अब गवर्नमेंट के पास समय तो बहुत कम है, क्योंकि अभी जो करना है ये कर दें। मेरे ख्याल से नेक्स्ट वीक तक इलेक्शन अनाउंस हो जाएंगे। जैसे इलेक्शन अनाउंस हो जाएंगे, सारी की सारी पावर इलेक्शन कमीशन के पास चली जाएगी and the government will become a lame duck government. तो कुछ वो उसके बाद कोई भी uh, ऐसा प्रोग्राम जिसमें कि code of conduct, election code of conduct का वॉयलेशन हो, वो नहीं uh, कर सकते हैं। तो ये इस तरीके के डेवलपमेंट प्रोजेक्ट जो है उसी हिसाब से कर रहे हैं। और देखिए अगर India को न्यू India बनाना है, अब आप सोचिए कि टाटा ने अभी कुछ दिन पहले 120 बोइंग्स के जो एयरक्राफ्ट थे उनका ऑर्डर दिया था, उसके पहले और भी एयर India मतलब और भी कंपनीज ने जो एयरक्राफ्ट हैं उनका जो जिसको कह लीजिए ऑर्डर एयरबस और बोइंग दोनों को ही दिया था। सो, India का जो ये फ्लाइंग जो एक मार्केट है या जो आप समझ लीजिए जो एयर ट्रैफिक है वो बहुत जल्दी से और रैपिडली वो ग्रो कर रहा है। बहुत सारी डिमांड आ रही है और उस डिमांड को कैटर करने के लिए कनेक्टिविटी India में जगह जगह होनी चाहिए। अब जैसे जान लीजिए मुझे गोवा से अगर बनारस जाना होता है आरज़ू जी तो इतना कॉस्टली पड़ता है और पंद्रह पंद्रह घंटे लग जाते हैं कई बार तो क्योंकि एक सिटी से दूसरे सिटी फिर वहां पे पांच घंटे का हॉप ओवर फिर उसके बाद आप दूसरे सिटी में जाते हैं। सो कनेक्टिविटी ज्यादा होगी तो फिर ज्यादा फ्रिक्वेंसी की फ्लाइट्स होंगी तो आपका जो ये वेटिंग पीरियड है वो काफी कम हो जाता है और डायरेक्ट फ्लाइट हो जाती है तो और भी आराम हो जाता है। तो यही है मतलब Modi जी इज का जो ये प्लैंक है कि इकोनॉमिक टर्न अराउंड करना है India का उसी के अंतर्गत में ये आप देख रही है कि 15 जो एयर टर्मिनल्स हैं और एयरपोर्ट्स हैं उनका इनॉग्रेशन Modi जी ने किया है। So it's it's a welcoming gesture it's a good sign for India's economic development जी।
बिल्कुल ऐसा ही है, लेकिन इसमें आपको लग रहा है कि ज़ाहिर है बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट भी होगी और भारत में और जगह भी हम सुन रहे हैं कि चाहे वो कश्मीर हो या बाकी जगहें हो, वहाँ पर भी जो है वो इंटरनेशनल कंपनीज भी आ रही हैं। तो आपके ख्याल से जो कंपनीज को क्या तरीका होता है कि आप अट्रैक्ट करें कि भाई हमारी कंट्री में आके वो अपने ऑफिसेज खोलें? जैसे आपके यहाँ तो यूट्यूब भी है और कई माइक्रोसॉफ्ट, कई दूसरी कंपनीज हैं, Pakistan में अनफॉर्चुनेटली नहीं है। तो आपके ख्याल से हम कहाँ पर इस चीज़ में वीक पड़ रहे हैं, हमारे पास कोई आने को तैयार नहीं और आपके पास ऐसा क्या है जिसकी वजह से हम हम सीखने के लिए कह रहे हैं कि हम भी सीख सके, यार हमारे यहाँ भी कोई आए, कोई आता ही नहीं है, क्या कहेंगे आप?
देखिए जो इसके तीन आंसर हैं एक है लीगल पॉलिटिकल और दूसरा इकोनॉमिकल। तीन तीन जगह से आपको देखना पड़ेगा। लीगल जब आपकी जो कंपनीज होती है उनको तीन चीजें चाहिए होता है कि जो लीगल एटमॉस्फेयर है वो उसे समझ समझती हो वहां के लॉज को जानती हो वहां के लॉज से फैमिलियर हो ताकि कल को उनको कोई अगर लीगल अड़चन होती है तो उनको पता हो कि पॉसिबल आउटकम क्या होगा। सो लीगल जो इंफ्रास्ट्रक्चर है आपकी कंट्री का आपकी देश का अब बीइंग की एक कॉलोनियल हेरिटेज है हमारी जो कॉमन लॉ की हो तो खैर आपके यहाँ भी होनी चाहिए। तो उसमें जो हमारे लॉज हैं आज के डेट में वो अमेरिकन ब्रिटिश या जो इस तरीके की कंट्रीज हैं कॉमन लॉ कंट्रीज उनके लॉज के साथ काफी सिमिलर रहते हैं। तो फिर जो इन्वेस्टर्स होते हैं उनको इन लॉज की समझ होती है कि भाई ऐसा है हम ऐसा करेंगे तो एक प्रेडिक्टेबल आउटकम ये होता है एक सर्टेनिटी रहती है। There is nothing unpredictable about law. So first thing है कि आपका लीगल सर्टेनिटी होना चाहिए लॉज इजी होने चाहिए एडमिनिस्ट्रेटिव जो रिफॉर्म्स है वो होने चाहिए ताकि जिसको आप कहते हैं ईज ऑफ डूइंग बिजनेस वो वो बहुत अच्छा होना चाहिए। ये तो ये तो लीगल एंड एडमिनिस्ट्रेटिव एस्पेक्ट हो गए। अब मान लीजिए कोई आपके यहाँ बिजनेस करना चाहता है उसको इसके यहाँ से परमिशन दो फिर उसका परमिशन लो फिर उसका परमिशन लो। अगर वो चार साल तक सिर्फ परमिशन ही ले रहा है तो बिजनेस का घंटा करेगा वो I mean sorry for my language business का वो कर पाएगा। सो, उसके बाद दो दूसरी सबसे बड़ी चीज आती है वो होती है पॉलिटिकल स्टेबिलिटी। पॉलिटिकल स्टेबिलिटी से ये होता है कि अगर आपकी कंट्री में मान लीजिए एक कंट्री, एक एक गवर्नमेंट कहती है कि सीपेक एकदम रिवोल्यूशनरी कॉन्सेप्ट है और इसके आने के बाद Pakistan में रिचेज आएंगे और Pakistan की इकोनॉमी को बड़ा फायदा होगा, अचानक से दूसरी गवर्नमेंट आके कहती है कि we do not know anything about CPEC, ये तो सस्पिशियस प्रोजेक्ट है, इसके सारे प्रोजेक्ट को बंद कर दो। सो ये जो अनसर्टेनिटी होती है पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी में, वो वो बड़ा एक फैक्टर प्ले करती है। दूसरा है सिक्योरिटी। कोई भी आदमी आता है, सिक्योरिटी से पहले मैं तीसरा डालूंगा आपको लीगल जुडिशियल इंडिपेंडेंस, कि जुडिशरी का क्या स्टेक है आपके यहाँ पे, क्या जुडिशरी इंडिपेंडेंस है या जुडिशरी का जो इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस है वो एग्जीक्यूटिव से प्रभावित नहीं होती। कल को मान लीजिए कोई कंपनी आती है और वो आपके किसी गवर्नमेंट के इंस्टीट्यूशन के साथ, संस्था के साथ, इदारे के साथ उसका कोई टकराहट हो जाता है और वो मैटर कोर्ट में जाता है, तो कोर्ट ऐसा तो नहीं कि वो एकदम हाइपर नेशनलिस्ट होकर के वो अपनी कंट्री के ही फेवर में डिसीजन दे। तो एक जुडिशियल इमेज जो है आपकी कंट्री की, यदि आपकी जुडिशरी इंडिपेंडेंट है तो वो एक बहुत स्ट्रॉन्ग मैसेज भेजती है इन्वेस्टर को कि अगर कल को डिस्प्यूट होगा तो they can they can have fairly fairly free and unbiased legal outcome. Arbitration की भी बात रहती है कि कितना आपका रिकॉर्ड अच्छा है जुडिशियल आर्बिट्रल डिसीजंस को इम्प्लीमेंट करने का। जो third and last, fourth and last जो मैं कहूंगा सिक्योरिटी। अगर आपके यहाँ सिक्योरिटी नहीं है, अभी आप देखिए वो क्या किया था आप, वो जो मैसेज गया होगा श्रीलंकन जो आपके यहाँ थे उनके साथ जो जो मैसेज आपने कन्वे किया इंटरनेशनल कम्युनिटी को, तो उस आधार में तो कौन आएगा, सब कोई डरा हुआ ही रहेगा कि भाई हम वहां जाएं और कल को कोई भी इस तरीके के एक्टिविटीज में, ब्लास्फेमी में हमको फंसा दे तो हम क्या करेंगे, तो पीपल are scared. तो ऐसे में आपको जोड़ना पड़ेगा, आपको अपना इंटरेस्ट और इंटरनेशनल इंटरेस्ट जोड़ना पड़ेगा। आपने यूडीएचआर को कंडीशनल साइन किया हुआ है, universal declaration of human rights को Pakistan साइन ही नहीं करता है। They do not recognize universal aspect of human right.
हम्म।
तो आप जब दुनिया के साथ नहीं चलना चाहते तो ये कैसे एक्सपेक्ट कर रहे हो कि दुनिया आपके टर्म पे आपके साथ चले? आप समझिए, people have the entire global community have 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 shifted towards universal morality. आप अभी भी यूनिवर्सल मोरालिटी में तो नहीं हो ना, आपकी तो मोरालिटी बहुत लिमिटेड और एग्जिस्टेड रिस्ट्रिक्टेड है। तो अगर ये सब, अगर आपको इंटरनेशनल कम्युनिटी के साथ जुड़ना है तो फिर उनके मोरालिटी, उनके लीगैलिटी और उनके जो दूसरे कंसर्न्स हैं, वैल्यू सिस्टम है, उनके साथ आपको जुड़ना पड़ेगा। अगर आपका वैल्यू सिस्टम और उनका वैल्यू सिस्टम सेम नहीं है तो फिर मुश्किल होगी कि कोई बाहर का आदमी आके इन्वेस्ट करे। जी।
बिल्कुल ऐसा है, लेकिन साथ-साथ आपके ख्याल से डॉक्टर साहब जो एम्बेसडर्स होते हैं, ज़ाहिर है हर कंट्री के होते हैं, डिफरेंट कंट्रीज़ में होते हैं, क्या वो भी कोई रोल प्ले करते हैं कंपनीज़ को अट्रैक्ट करने में या उनको यकीन दिलाने में कि जी अगर आप इन्वेस्ट करते हैं हमारी कंट्री में तो आपको कोई नुकसान नहीं होगा? क्योंकि हमारे तो जितने भी एम्बेसडर्स कहीं भी हैं तो मुझे तो ऐसा लगता है कि वो कुछ नहीं कर रहे Pakistan की इमेज को बेहतर करने के लिए।
नहीं, एम्बेसडर का काम ही नहीं है। एम्बेसडर का काम होता है कि उस आपके जो कंट्री की
हुँ।
जो गवर्नमेंटल एक्टिविटी है उसको गवर्नमेंट तक पहुंचाए या थोड़ी बहुत वहां पे जो पाकिस्तानी लोग होंगे उनके इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट कर ले। और अगर कोई ऐसा एक दो इन, Pakistan के कल्चर का, Pakistan के कोई पॉलिसीज का शोकेस कहीं पे ऑर्गेनाइज करना है तो कर ले। देखिए ये तो कंट्रीज दो तरीके से करते हैं, या तो गवर्नमेंट जाती हैं दूसरे कंट्रीज में और वो ऑर्गेनाइज कराती हैं, India डे होता है, जैसे एमपी की गवर्नमेंट गई तो वो अपना ऑर्गेनाइज कराते हैं, कॉन्फ्रेंसेस कराते हैं, या India में जैसे देखिए Modi जी का होता है गुजरात समिट, जिसमें अभी इस बार ये आए थे आपके यूएई के जो जो थे साहब वो आए थे, तो यूएई ने यूएई के जो क्या नाम है उनका एमबीजी, तो एमबीजी आए थे, उन्होंने आकर के गुजरात जो इनोवेशन इन्वेस्टमेंट समिट है उसमें स्पीच दिया था। सो ये गवर्नमेंट का काम होता है। I don't think कि इसमें कोई आपका एम्बेसडर बहुत एक्टिविटी, देखिए प्राइवेट एक्शन है ना, बिजनेस तो प्राइवेट आदमी करेगा, इसमें आपके वो क्या कर लेंगे, क्या नाम है आपके, वो इतना कर सकते हैं कि भाई अगर गवर्नमेंट की कोई स्कीम है कि इन्वेस्ट इन Pakistan, तो उस पर कॉन्फ्रेंस ऑर्गेनाइज करा देंगे।
सर आपकी आवाज़ क्लियर नहीं आ रही, आपकी आवाज़ ब्रेक हो रही है बहुत ज़्यादा। आपकी आवाज़ बहुत ब्रेक हो रही है।
अभी भी हो रही है क्या? अभी
जी, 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 कैमरा भी आपका बिल्कुल ब्लर सा आ रहा है।
आ रही है?
हुँ। एक मिनट, आपका कैमरा भी ब्लर सा आ रहा है और आपकी आवाज़ भी नहीं सही आ रही।
अभी आवाज कैसी है? हेलो
जी, अभी बेहतर है। जी, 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 आप बात कीजिए।
जी, तो मैं वही कह रहा था कि ये एम्बेसडर का इफेक्टिवली काम नहीं है ना, काउंसलेट का काम होता है। काउंसलेट का काम वीजा या फिर आपके अगर कोई पाकिस्तानी वहां पे फंसे हुए हैं तो उसकी हेल्प करना या इस तरीके का। हाँ, कोई अगर कॉन्फ्रेंस ऑर्गेनाइज करवाना चाहे, आपकी गवर्नमेंट का कोई बंदा आ रहा है तो वो उसको फैसिलिटेट कर सकते हैं, because देखिए effectively business is a private enterprise, private company आकर के वो आप क्या इन्वेस्ट करेगी, कोई गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट तो करेगी नहीं।
हुँ।
तो उसमें एम्बेसडर को दोष देना तो मुझे नहीं लगता कि ठीक है। वो इस तरीके के कोई अगर मान लीजिए आपका सिंध की गवर्नमेंट जा रही है और बोली कि भाई इन्वेस्ट इन सिंध का हम प्रोग्राम रखना चाहते हैं, एम्बेसडर साहब जरा एक कॉन्फ्रेंस ऑर्गेनाइज करवाइए, तो उसमें वो हेल्प कर सकते हैं। बट अब एम्बेसडर साहब को क्या, वो कहाँ से जाके हेल्प करेंगे? वो कहेंगे कि आओ Pakistan में इन्वेस्ट करो, अब कौन सी गवर्नमेंट करेंगे, कहाँ पे करेंगे, क्या उनके पॉलिसीज हैं, वो बदल देंगे नहीं बदलेंगे, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है उनको ही नहीं पता है। और प्लस मुझे नहीं पता कि आपके एम्बेसडर का अपॉइंटमेंट्स कैसे होता है और uh, क्या क्राइटेरियाज हैं उनके। बट आई आई थिंक कि आप अपने आप अपने राजदूतों को या सफीरों को आप इसका दोष नहीं दे सकती हैं। ये तो गवर्नमेंटल एक्टिविटी होती है, गवर्नमेंट कहेगी वो ऐसा वो करेंगे। अब गवर्नमेंट कुछ कहेगी नहीं तो चुपचाप बैठे रहेंगे बेचारे। मैंने तो सुना उनके पास सैलरी नहीं है, पिछले कुछ दिनों पहले चला था कि सैलरी दो सैलरी दो, कोई जगह पे चला था।
हाँ सर बिल्कुल अ, कुछ टाइम पहले ये सब कुछ चल रहा था कि सैलरीज नहीं थी कई अ, जो कई कंट्रीज में जो एम्बेसडर्स थे या जो ऑफिसेस थे समझे जो एम्बेसीज थी Pakistan की उनके पास से ज़रूर ये शिकायत आई थी। मगर अब शायद दे दी इसलिए कि चुप कर गए या पता नहीं वैसे ही चुप कर गए। <laughs> मेरे ख्याल है पैसे मिल गए होंगे जब ही चुप कर गए। <laughs> ऐसे ही ऐसे ही तो खैर चुप नहीं कर सकते मगर हाँ ये प्रॉब्लम रहा है। आईएमएफ से Pakistan को लोन मिलने वाला है। आईएमएफ ने जो है वो सिक्स बिलियन का कहा था लेकिन Pakistan खैर एट कह रहा है तो उम्मीद यही है कि एट बिलियन भी मिल जाएगा। साथ साथ Pakistan पे ये एलिगेशन भी आ गई है कि जी आईएमएफ या अमेरिका इसलिए पैसा दे रहा है कि वो जाकर जो है वो यूक्रेन को जो है वो असलाह देंगे Pakistan. क्या आपको लगता है वाकई में हम दे सकते हैं? हम इस किस्म की हरकतें भी हो सकती है Pakistan की तरफ से, तो फिर रशिया के साथ कैसे टर्म्स खराब हो जाएंगे?
जहां तक मेरी अंडरस्टैंडिंग है, दो तीन आपके जो वेपन वहां पे पकड़े गए थे फ्रॉम Pakistan, तभी उसके बाद ये बात उठी कि Pakistan has been delivering weapons to, because कि अमेरिका का कह रहा होगा, अमेरिका का प्रेशर तो है ही है ना, तो आप इसको तो इसको रूल आउट तो नहीं कर सकती।
हम्म।
हालांकि मेरे पास कोई इंडिपेंडेंट इन्वेस्टिगेटिव इन्वेस्टिगेटिव एजेंसी है नहीं जिससे कि मैं इस बात को कंफर्म कर पाऊं, बट मैंने ये न्यूज़पेपर आर्टिकल्स पढ़े थे कि Pakistan के जो वेपनरी है वो वहां पकड़ाए थे, यूक्रेन की तरफ से फाइट करते हुए रशिया ने पकड़े थे।
हम्म।
देखिए पॉइंट ये नहीं है कि आप अगर अमेरिका के कहने पे कुछ वेपन्स दे रहे हो, अमेरिका के कहने पे कि भाई चलो आप, अमेरिका एक रूट क्रिएट कर रहा है कि भाई चलो अगर रशिया अमेरिका के कार्गोस पे आंख रख रहा है और वो Pakistan के थ्रू उस कार्गो को भिजवा दे तो भाई एक it it can create a conduit. लेकिन पॉइंट ये कि अब, अब, अब हमारा कंसर्न ये है कि आप आप किसको दे रहे हो हथियार, हमें कोई मतलब नहीं है, लेकिन हमारा कंसर्न ये है कि आप पैसा लेके यदि हथियार खरीदोगे और हमारे अगेंस्ट में यूज करोगे और फिर उसमें चूंकि जो आपको आईएमएफ पैसा देगा उसमें तो हमारा कंट्रीब्यूशन है ना, हर कंट्री अपना अपना, आईएमएफ के पास अपना पैसा तो है नहीं कोई, तो इट्स एसडीआर जो है, ड्राइंग राइट्स जो है, स्पेशल ड्राइंग राइट्स, वो तो हर कंट्री का एक पर्टिकुलर परसेंटेज है कि उतना पैसा देना है, उसी आधार पे वो फिर लोन को डिसबर्स करते हैं। तो अगर हमारे पैसे का कुछ हिस्सा जा रहा है और हमारे अगेंस्ट में ये वेपनरी यूज हो रही है तो हम तो उस पर राइडर तो लगाएंगे ही। सो ये वाले पॉइंट हैं। अब अब ये तो
मगर सर अमेरिका ने तो सर हमेशा दूसरी कंट्रीज़ को अपने लिए इस्तेमाल किया है। कभी भी अपनी अगर उनकी अपनी वॉर जो वो लड़ना चाहते हैं, चाहे वो अफ़गानिस्तान में हो, इराक में हो या कहीं भी हो, वो दूसरे की ज़मीन से लड़ते हैं, अपनी ज़मीन से नहीं लड़ते। तो अमेरिका ने तो हमेशा इस्तेमाल किया, तो अगर Pakistan इस्तेमाल हो रहा है और ज़ाहिर है कि अ, उसकी अपनी मजबूरियाँ हैं कि फंड्स नहीं है या पैसा चाहिए। अ, मैं ये नहीं कह रही कि सही करता है Pakistan, बिल्कुल गलत करता है। लेकिन अ, अमेरिका की तरफ भी अ, लोगों को उँगली उठानी चाहिए कि ये दो जो कमज़ोर कंट्रीज़ हैं उनको अपने लिए इस्तेमाल करता है।
मैं आपसे सहमत नहीं हूँ, बात आपकी फैक्चुअली करेक्ट है, यू आर राइट, लेकिन मैं आपसे बात नहीं, ईरान ने क्यों नहीं लड़ी अफगानिस्तान में लड़ाई, जो लड़ाई हो रही थी, ईरान क्यों नहीं लड़ गया उसको, India क्यों नहीं लड़ गया उसको, आप ही क्यों गए?
हमारी तो कमज़ोरी है ना, हम हमें तो डॉलर मिलते हैं तो हम कुछ भी कर देते हैं, वो तो मैं मान रही हूँ।
वो देखिए, अगर मार्केट में ड्रग्स बिक रहा है आरजू जी, और मैं जाके ड्रग्स खरीद रहा हूँ तो मेरी कमी है, मैं ड्रग्स वाले को तो दोष नहीं ना दूंगा। अमेरिका तो कह रहा है कि भाई ये पैसे लो लड़ो, आपने तो आउट ऑफ द वे जाके सीटो सेंटो साइन किया था। तो पॉइंट ये कि आपने अमेरिका से वेपन्स लिए, तो आप अगर चाह रहे हो कि हमारा तो काम बने लेकिन दूसरे वाले का काम ना बने, ऐसे कैसे होता है भाई? It's a give and take वाला प्रिंसिपल है ना। मैं समझ ही नहीं पाता इस आर्ग्यूमेंट को जो कहते हैं कि भाई अमेरिका की गलती, तो आप ना लड़ते, अमेरिका फोर्स तो नहीं कर सकता था आपको।
नहीं, आप ठीक कह रहे हैं, मैं भी यही कह रही हूँ Pakistan की गलती है, Pakistan की वीकनेस है कि Pakistan ने ऐसा किया, लेकिन इस वक़्त जो Pakistan पैसे लेकर अगर असला वहाँ पे पहुँचाएगा रशिया के खिलाफ, तो आपको लगता है कि फिर दोबारा हमारे गले कोई मुसीबत पड़ जाएगी?
नहीं, आपके गले में कोई मुसीबत नहीं पड़ेगी, बिकॉज की जो आपको रशिया के साथ फ्रेंडशिप वाली डील करनी है, ये तो आपको डिसाइड करना है। ये तो फिर वही हो जाएगा ना, आप एक खेमा चूज कर लोगे। अगर आपकी मेड वेपन जो है वहां मान लीजिए मिलते हैं तो क्या रशिया को ये बात पता नहीं चलेगी? तो फिर आप जब आप खुद ही एक इंडिपेंडेंट, द पॉइंट इज कि ये तो आप ही के फॉरेन पॉलिसी के इंटरेस्ट के अगेंस्ट में है ना, you want to create an independent existence कि हम अपनी मर्जी से चूज करेंगे जी, हम इनके साथ नहीं जाएंगे जी, हम उनके साथ नहीं जाएंगे। तो फिर अगर आप अमेरिका से पैसे ले रहे हो और, और आप आईएमएफ के पैसे ले रहे हो और उसको डायरेक्ट कर रहे हो वेपनरीज को, तो फिर ये तो आपको डिसाइड करना है ना कि भाई क्या क्या ऐसा करना है या आपको ये नहीं करना है। क्या आप आईएमएफ के सामने स्टैंड ले सकते हो कि भैया पैसे दो या ना दो पर हम ये काम नहीं करेंगे? और अगर आप नहीं ले पा रहे हो स्टैंड कि आपकी इकोनॉमिक कंडीशन इतनी बुरी हो चुकी है और जो कि है भी, तो फिर I think you have no choice, then आपको करना पड़ेगा।
है भी।
This is dire situation, आगे कुआं पीछे खाई वाला हिसाब किताब है, व्हाट कैन यू डू?
मगर सर वो भी तो कहते हैं ना कि नज़दीकी फ़ायदे से पहले दूर का नुकसान सोचना चाहिए। <laughs> ये बच्चन साहब की मूवी का डायलॉग है।
आप, आप उस स्टेटस में नहीं है ना, फायदे के स्टेट, आपके सर्वाइवल के लिए, आपके लोन फायदे के लिए ले रहे हो। It's not a business deal, it's a loan deal.
देखिए, फायदा और नुकसान तब होता है जब आप 1979 में आपने अमेरिका के साथ ये तालिबान, ये अफगानिस्तान की लड़ाई लड़ने की बात सोची, तब आप फायदे और, और नफे और नुकसान का एनालिसिस कर सकते थे।
हुँ। हुँ।
अभी आपका सर्वाइवल का डील है भाई, आपको खाने के पैसे नहीं है, आपको जो देगा खाना अब आप उसको पैसे लेंगे और आप कहेंगे ठीक है भैया हम तुम्हारी बात मानने को तैयार हैं। आपके पास ऑप्शन ही नहीं है कि आप ये एनालाइज करो कि क्या ये जो आईएमएफ का डील है ये फायदेमंद है या नुकसान है।
हुँ।
It's a deal to to keep you floating, to keep you surviving, to keep you, जिसे हम कहते हैं since you are a state, so state एक कॉर्पोरेट एंटिटी होता है, तो to keep you as a going concern. आपके पास वो ऑप्शन ही नहीं है अभी कि आप फायदे और नुकसान का, that that ship has sailed, that boat has left shore far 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 back. तो वो ऑप्शन तो नहीं है अभी। ये तो ये कि आप ये पैसा लेके इसको क्या यूज कर रहे हैं, could you create a economic infrastructure out of it, आप क्या करोगे ये देखने वाली बात है।
hmm.
जी
क्योंकि सर बार-बार कहीं से पैसा लेते रहें और बस उस पैसे को फिर खा-पी के बैठ जाएँ, तो ये सिलसिला मतलब ज़्यादा लंबे अरसे चलता हुआ मुझे तो नहीं लगता Pakistan का। कहीं न कहीं जाके तो लोग थक जाएँगे, तंग आ जाएँगे, लोन दे-दे के भी तंग आ जाएँगे, अपने काम भी निकलवा के तंग आ जाएँगे और दूसरे कई मतलब कब तक ऐसे चल सकता है आपके ख़्याल से?
नहीं, तंग आ जाएंगे, मैं नहीं तो मैं तो मैं मुझे जहां तक लगता है तंग आ चुके हैं, चाहे सऊदीया हो चाहे वो, because कि सऊदीया भी जान रहा है कि हमारा ऑयल मुश्किल से 10 साल का खेल बचा है, वो भी अब अब दूसरे तरीके के, आपको क्या लगता है वो India के साथ क्यों रिलेशनशिप अच्छे कर रहे हैं?
हुँ।
क्योंकि उनको पता है कि ऑयल के ऑप्शंस धीरे धीरे खत्म हो रहे हैं, सो वो उनको ऑल्टरनेटिव जो इकोनॉमी है उसको तो चलानी है ना, जिस लाइफस्टाइल के उनको आदत लग गया है वो लाइफस्टाइल तो ऑयल, क्योंकि जितने अरबिक कंट्रीज है उनकी इकोनॉमी क्या है, उनकी इकोनॉमी सिर्फ ये है कि उनके यहाँ पे तेल और गैस के भंडार निकले हुए हैं, और ये तो ये तो लिमिटेड है, उनकी कोई इकोनॉमिक एक्टिविटी नहीं है या वो कोई वैल्यू गुड नहीं बना रहे जो हमेशा दुनिया उस पर डिपेंडेंट रहेगी, कोई वो सॉफ्टवेयर नहीं बना रहे, कोई वो बड़ा मशीन्स नहीं बना रहे, वो एक नेचुरल रिसोर्स का उनके पास अंबार निकला है, वो उसको एक्सप्लॉइट कर रहे हैं, दैट्स इट.
हुँ। ट्रू। हाँ। हुँ। बिल्कुल। हुँ। हुँ।
उसकी भी एक लिमिटेशन है, जिस दिन ये नेचुरल रिसोर्स डिप्लीट हो जाएगा उसके बाद से उनकी प्रॉब्लम शुरू हो जाएगी। तो उनको समझ में आ चुका है कि ये 10 साल का खेल बचा है and they are simply diversifying their economics.
हाँ। hmm.
आप ये कर ही नहीं रहे हो।
हाँ, बिल्कुल।
तो अभी भी जो मैं पढ़ रहा था, यूएन की रिपोर्ट है कि 2040 में आप या 2030 में आप 40 करोड़ लोग होगे।
हुँ।
आप क्या बिजनेस, क्या इकोनॉमी करोगे कि आप इन लोगों को खिला पाओगे? आपका सबसे बड़ा इकोनॉमिक पॉलिसी आज की डेट में होना चाहिए to curb your birth control, to curb your population population growth.
बिल्कुल। ऐसा ही होना चाहिए, ट्रू।
तो क्योंकि आप अगर इतने इतने मुंह क्रिएट कर दो और इकोनॉमी आपकी बहुत अब कितनी इकोनॉमी आप ग्रो करोगे भाई, दो परसेंट, चार परसेंट, दस परसेंट, लेकिन अगर आप आपके लोग जो है पच्चीस परसेंट से बढ़ रहे हैं तो वो इकोनॉमी फेल हो जाएगी।
हुँ। हुँ, बिल्कुल। हाँ।
इकोनॉमी आप जितनी भी जितनी भी हाई इकोनॉमिक्स को देख लें, हाई इकोनॉमीज को, उन सारों ने अपने पॉपुलेशन को बहुत, अमेरिका 33 करोड़ लोग हैं, चाइना ने अपनी पॉपुलेशन को स्टेबलाइज कर दिया, India भी ब्रेक इवन पे पहुंच गया, जो 1.7 पर महिला का जो एक क्रिटिकल बर्थ रेट होता है उस पर India भी पहुंच चुका है।
ऐसा ही है। हुँ। हम्म।
अब India का आप आने वाले 20 सालों में देखेंगे पॉपुलेशन अब धीरे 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 जो ग्रोथ रेट है वो नीचे आता जाएगा।
हम्म।
But Pakistan is still a very fertile country भाई। तो आपका इकोनॉमिक पॉलिसी ट्रेड नहीं है, आपका इकोनॉमिक पॉलिसी है पहले उन मुंह को बंद करो।
हम्म।
अगर हमारे पास 100 रुपए हैं तो दो तरीका है, एक तो हम 100 को 110 बना करके अपना काम बनाएं, दूसरा है कि 100 है तो कम से कम अगर 100 खाने वाले हैं 10 मुंह ही कम कर लो, तो भी हमारे पास पैसे
बिल्कुल। बिल्कुल। नहीं, Pakistan को खैर बहुत पॉपुलेशन के ऊपर काम करना चाहिए। ये तो मैं पिछ, पिछले मेरे ख्याल है 7-8 साल से articles भी लिख रही हूँ, शोज में भी बोल रही हूँ, लेकिन आ, देखते हैं कि ये लोग कब इसके ऊपर काम करते हैं। हर बात तो मुल्ला से डर जाते हैं, मुल्ला उठ के आ जाते हैं और कहते हैं नहीं नहीं जी ये इस्लाम के खिलाफ है। तो ये चीजें जो है ये जब तक बंद नहीं होंगी तब तक यही हाल रहेगा।
<laughs>
Thank you so much doctor साहब, आज आपने ज्वाइन किया, बहुत शुक्रिया।
Always a pleasure Arzoo ji.
Thank you.